Hey guys, Satish here. Guys, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं shotcut के एक फीचर green screen इफेक्ट के बारे में, या आप कह सकते हैं chroma key. गाइस, इस टेक्निक की मदद से हम किसी वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव करते हैं और उसकी जगह हम किसी सॉलिड कलर का यूज़ कर सकते हैं, किसी ग्रेडियंट का यूज़ कर सकते हैं, इमेज का यूज़ कर सकते हैं बैकग्राउंड के तौर पे, या किसी वीडियो फाइल का यूज़ कर सकते हैं बैकग्राउंड के तौर पे। सो, चलिए देखते हैं इसको कैसे करते हैं। गाइस, इसको करने के लिए हमको दो वीडियो की रिक्वायरमेंट होगी। पहली वीडियो जिसका हमको बैकग्राउंड रिमूव करना है। सो, पहली वीडियो मैंने ऑलरेडी इंपोर्ट कर ली है, मैंने प्ले करके भी आपको दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। देख सकते हैं आप, इसका बैकग्राउंड अभी ग्रीन है, ये ग्रीन बैकग्राउंड हम रिमूव करेंगे। एंड जो सेकंड वीडियो हम यूज़ कर सकते हैं या इमेज या कोई भी ग्रेडियंट यूज़ कर सकते हैं इसके बैकग्राउंड के तौर पे। सबसे पहले हमको क्या करना होगा, एक वीडियो ट्रैक ऐड करना होगा एंड जिस वीडियो का हमको बैकग्राउंड रिमूव करना है उसको हम ऊपर रखेंगे। एंड एक ये सेकंड मैंने इमेज इंपोर्ट की है, इमेज का भी यूज़ कर सकते हैं आप, वीडियो का या ग्रेडियंट का, आप किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं ये ट्यूटोरियल के लिए मैं ये इमेज का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। एंड then इसको अपनी वीडियो के साइज़ के अकॉर्डिंग रिसाइज कर लेता हूँ, ठीक है। तो मुझे ये जो इमेज है ये बैकग्राउंड में रखनी है, तो सबसे पहले मेरे को इसका बैकग्राउंड रिमूव करना है वीडियो का, green screen का, ठीक है। Then मैं इस वीडियो पे क्लिक करूंगा एंड then filter step पे, then ये वीडियो पे, then इसके बाद में मैं जो फिल्टर सेलेक्ट करूंगा वो है chroma key सिंपल। गाइस देखा आपने, जैसे ही मैंने chroma key सिंपल सेलेक्ट किया, ये इसने वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव कर दिया। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ उसको। अभी आप नोटिस कर रहे होंगे अभी ये कॉर्नर्स पे, इसके कॉर्नर्स पे अभी ग्रीन ग्रीन कलर आपको दिख रहे होगा, दिख रहा होगा ये, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ से सेट कर सकते हैं। Then इसको वापस हम कर देते हैं। Now video को हम प्ले करके देखते हैं। ये देखिए गाइस, इसका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। एंड ये मैंने इमेज का यूज़ किया है, ये इमेज का यूज़ किया है। आप इसके बदले में कोई भी वीडियो फाइल का यूज़ कर सकते हैं या किसी ग्रेडियंट का यूज़ कर सकते हैं, या आपकी वीडियो जो आपने बनाई है जिसका आपको बैकग्राउंड रिमूव करना है उसके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। गाइस, अगर ये फिल्टर यूज़ करने के बाद में आपको डिज़ायर रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, डिज़ायर रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, तो then आप एक और फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं फिर, ठीक है। मैं बताता हूँ वो कौन सा फिल्टर है। हेड पे क्लिक करेंगे एंड अल्फा चैनल एडजस्ट, इस पे क्लिक कर सकते हैं आप। Then इसको पहले जूम कर लेते हैं।
ये देखिए, तो अल्फ़ा चैनल एडजस्ट सेलेक्ट करने के बाद में आप इसको श्रिंक सॉफ्ट सॉफ्ट इस पर जब क्लिक करेंगे देखिए आप ये रिमूव हो चुका है ये टोटली, ठीक है, टोटली रिमूव हो चुका है ये। ये देख सकते हैं आप, कॉर्नर पे कुछ भी नहीं बचा ग्रीन कलर, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, प्ले करके देखते हैं वीडियो को। ये देखिए ये लैगिंग हो रही है थोड़ी बहुत वीडियो, बट आप जब इसको एक्सपोर्ट करेंगे तो इसमें लैगिंग नहीं होगी, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कैसे हमने इसको रिमूव कर दिया chroma key और फिल्टर से। सो गाइज आज की इस वीडियो में इतना है। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.